आरसीबी की हार से points table में उलट पलट आरसीबी अब ऐसे पहुंचेगी फाइनल। ये टीम हुई सीधे बाहर। सोमवार को सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की ipl 2024 points table में हालत काफी बुरी हो गई है। Faf du Plessis and company का प्रदर्शन मौजूदा संस्करण में शर्मनाक रहा है। बैक टू बैक चार हार झेलने के बावजूद टीम जीत की तलाश नहीं कर पाई है। दूसरी ओर पैट कमिंस की टीम ने ipl 2024 की अपनी चौथी जीत दर्ज की। तो आइए जानते हैं कि अंक तालिका में क्या बदलाव हुए हैं। ipl 2024 के शुरू होने से पहले सनराइजर्स हैदराबाद ने पैट कमिंस को टीम की कमान सौंपी थी। उनकी अगुवाई में हैदराबाद का प्रदर्शन कमाल का नजर आ रहा है। सीजन में टीम अब तक काफी मजबूत नजर आई है। वहीं 15 अप्रैल को रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के खिलाफ धमाकेदार जीत दर्ज कर एसआरएच ने ipl 2024 अंक तालिका में अपनी स्थिति मजबूत कर ली है। लेकिन दो सौ सत्तासी रन बनाने के बाद हैदराबाद के नेट रन रेट में कुछ खास सुधार नहीं हुआ है। दूसरी ओर मुकाबला गंवाकर आरसीबी ने अपने लिए मुश्किलें बढ़ा दी है। इसके अलावा बेंगलुरु की हार से मुंबई और दिल्ली को राहत की सांस मिली है, क्योंकि ये दोनों टीम अपनी अपनी जगह पर काबिज है। points table में आरसीबी की स्थिति को देखकर ऐसा माना जाता है कि प्लेऑफ में पहुंचने के लिए कम से कम आठ जीत तो जरूरी ही होती है। आरसीबी ने सात में सिर्फ एक ही मैच जीता है। ऐसे में उसे अपने सारे मैच जीतने होंगे, जो असंभव जैसा ही है। वैसे ipl 2016 में आरसीबी ने शुरुआती सात मैच में से पांच गंवाने के बावजूद फाइनल में जगह बनाई थी।